नमस्कार, मैं भाग्यश्री। BCN news के बिजनेस समाचार में आप सभी का स्वागत है।
टीसीएस के निवेशकों की हफ्ते भर में तीस हजार करोड़ की कमाई, रिलायंस को हुआ तगड़ा घाटा। और फेस्टिव सीजन में चीनी की मिठास पर वार, तेरह साल में सबसे ज्यादा बढ़े रेट।
खबरों की ओर बढ़ने से पहले आइए डालते एक नजर आज की सुर्खियों पर। कच्चे तेल की कीमतों में उछाल के बावजूद अगले साल होने वाले आम चुनाव के कारण पेट्रोल और डीजल की कीमतें बढ़ने की संभावना नहीं है। मूडीज इन्वेस्टर सर्विस की एक रिपोर्ट में यह बात कही गई।
सार्वजनिक क्षेत्र के तीन ईंधन खुदरा विक्रेताओं Indian Oil Corporation, Bharat Petroleum Corporation Limited और हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड ने पेट्रोल और डीजल की कीमतों में लगातार 18 महीनों से स्थिर रखा है। ये कंपनियां करीब 90 प्रतिशत बाजार को नियंत्रित करती हैं। पिछले साल कच्चे तेल के दाम बढ़ने के बावजूद ऐसा किया गया है, जिससे वित्त वर्ष 2022-23 की पहली छमाही में इन कंपनियों को भारी नुकसान हुआ। अगस्त के बाद से अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर तेल की कीमतें मजबूत होने से तीनों खुदरा विक्रेताओं का मुनाफा फिर से नकारात्मक श्रेणी में चला गया है। मूडीज की रिपोर्ट के अनुसार कच्चे तेल की ऊंची कीमतें भारत में तीन सरकारी स्वामित्व वाली तेल विपणन कंपनियों आईओसी, बीपीसीएल और एचपीसीएल की लाभप्रदता को कमजोर कर देगी। Bureau report, INBCN news.
Tata group की कंपनी टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज यानी टीसीएस ने अपने निवेशकों को ताबड़तोड़ कमाई कराई है। बीते एक हफ्ते में ही कंपनी के शेयरों में निवेश करने वाले इन्वेस्टर्स की दौलत तीस हजार करोड़ रुपए से ज्यादा बढ़ गई है।
शेयर बाजार के 30 शेयरों वाले इंडेक्स सेंसेक्स में शामिल टॉप 10 कंपनियों के मार्केट कैप की बात करें तो इसमें शामिल पांच कंपनियों की वैल्यू में कुल छियासी हजार दो सौ चौंतीस दशमलव तिहत्तर करोड़ रुपए का इजाफा हुआ है। इसी बीच सबसे ज्यादा फायदे में टीसीएस रही तो सबसे ज्यादा नुकसान रिलायंस को हुआ है। बीते सप्ताह सेंसेक्स की जिन पांच कंपनियों का मार्केट कैपिटलाइजेशन बढ़ा है उनमें TCS, HDFC bank, Infosys, HUL और बजाज फाइनेंस शामिल है। इस अवधि में टीसीएस का मार्केट कैपिटलाइजेशन बढ़कर तेरह लाख चौबीस हजार छह सौ उनपचास दशमलव अठहत्तर करोड़ रुपए पर पहुंच गया। अगर इस हिसाब से देखें तो कंपनी के निवेशकों की दौलत में बत्तीस हजार सात सौ तीस दशमलव बाईस करोड़ रुपए का इजाफा हुआ है। ऐसे में टाटा ग्रुप की इस कंपनी में निवेश करने वाले इन्वेस्टर्स को जबरदस्त फायदा हुआ है। Bureau report, INBCN news.
चालू वित्त वर्ष की पहली छमाही में भारत की बिजली खपत लगभग 8% बढ़कर आठ सौ सैंतालीस अरब यूनिट हो गई है। देश की आर्थिक गतिविधियों में तेजी के चलते यह वृद्धि हुई है।
आधिकारिक आंकड़ों के अनुसार अप्रैल सितंबर 2023-24 के दौरान बिजली की खपत बढ़कर आठ सौ सैंतालीस अरब यूनिट हो गई, जो पिछले वित्त वर्ष की इसी अवधि में सात सौ छियासी अरब यूनिट थी। उद्योग विशेषज्ञों का कहना है कि अप्रैल, मई और जून में बेमौसम बारिश ने बिजली की खपत को प्रभावित किया है। ऐसा नहीं होता तो देश में इसकी वृद्धि दोहरे अंक में हो सकती थी। Bureau report, INBCN news.
ग्लोबल मार्केट में चीनी की कीमतें कई सालों के हाई लेवल पर पहुंच गई है, जिसका असर अब डोमेस्टिक मार्केट में भी दिखने लगा है। त्योहारी सीजन में चीनी की कीमतें बढ़ने से मिठाइयों की मिठास गायब हो सकती है।
फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन की रिपोर्ट के मुताबिक चीनी की ग्लोबल कीमतें सितंबर में तेरह साल की हाई पर पहुंची है। ग्लोबल बाजार में चीनी के बढ़ते दाम से भारत में इसका असर दिखाई दे रहा है। अल नीनो के चलते भारत और थाईलैंड में गन्ने की फसल पर असर पड़ा है, जिसके कारण चीनी की कीमतों में इतना उछाल आया है। इससे पहले साल 2010 में चीनी की कीमतों में तेजी देखी गई थी। वहीं कंज्यूमर मंत्रालय के अधिकारियों के मुताबिक महाराष्ट्र की एक्स मिल कीमत बढ़कर वर्तमान में 3630 से 3670 रुपए प्रति क्विंटल हो गई है, जो 1 अगस्त को 3520 से 3550 रुपए प्रति क्विंटल थी। उत्तर प्रदेश में भी एक महीने में लगभग 100 रुपए प्रति क्विंटल की बढ़ने की संभावना है, यानी एक रुपए प्रति किलो तक चीनी के दाम बढ़ सकते हैं। Bureau report, INBCN news.
विदेशी पोर्टफोलियो निवेशकों यानी एफपीआई ने डॉलर की बढ़त और अमेरिकी बॉन्ड प्रतिफल में लगातार वृद्धि के कारण अक्टूबर के पहले सप्ताह में 8000 करोड़ रुपए की इक्विटी बाजार में बेच दी है।
इससे पहले सितंबर में भी एफपीआई शुद्ध विक्रेता बने रहे और उन्होंने चौदह हजार सात सौ सैंतालीस करोड़ रुपए निकाले थे। एफपीआई मार्च से अगस्त तक पिछले छह महीनों में लगातार लिवाली कर रहे थे और इस अवधि के दौरान एक दशमलव चौरानवे लाख करोड़ रुपए भारतीय शेयर बाजार में आए। जियोजित फाइनेंशियल सर्विसेज के मुख्य निवेश रणनीतिकार वीके विजय कुमार ने कहा कि आने वाले वक्त में डॉलर की मजबूती और अमेरिकी बॉन्ड प्रतिफल के संदर्भ में एफपीआई के जल्द बाजार में खरीदार बनने की संभावना नहीं है। आंकड़ों के मुताबिक एफपीआई ने इस महीने 6 अक्टूबर तक 8000 करोड़ रुपए के शेयर बेचे। भारत इस साल एफपीआई को आकर्षित करने में उभरती अर्थव्यवस्था में शीर्ष पर बना हुआ है, लेकिन सितंबर में बिकवाली देखी गई और अक्टूबर की शुरुआत भी इसी रुझान के साथ हुई है। Bureau report, INBCN news.
खबरें समाप्त करने से पहले आइए डालते एक नजर आज की सुर्खियों पर।
टीसीएस के निवेशकों की हफ्ते भर में तीस हजार करोड़ की कमाई, रिलायंस को हुआ तगड़ा घाटा। और फेस्टिव सीजन में चीनी की मिठास पर वार, तेरह साल में सबसे ज्यादा बढ़े रेट।
बिजनेस समाचार में फिलहाल इतना ही। ताजा खबरों के लिए देखते रहिए INBCN NEWS. नमस्कार।